दोस्तों, इस लेसन में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन के हवाले से। इस प्रिंसिपल का नाम है अलाइनमेंट। अलाइनमेंट graphic design के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि अलाइनमेंट बेसिकली होती क्या है। Arranging elements of design with a straight line, this is called alignment. दोस्तों, जब भी हम अपने एलिमेंट्स को किसी एक ख़ास लाइन के साथ अरेंज करते हैं तो बेसिकली हम उस वक्त अलाइनमेंट कर रहे होते हैं। ये जो लाइन जिसके साथ हम अपने एलिमेंट्स को अरेंज कर रहे हैं, ये विजिबल भी हो सकती है और इनविजिबल भी हो सकती है। यानी कि कुछ डिज़ाइंस के अंदर आपको ये लाइन बज़ाहिर नज़र भी आ रही होती है, लेकिन कुछ डिज़ाइंस के अंदर आपको बज़ाहिर कोई ऐसी लाइन दिख नहीं रही होती, लेकिन एक ख़ास लाइन के साथ तमाम एलिमेंट्स उस डिज़ाइन के अंदर अरेंज किए गए होते हैं या कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स अरेंज किए गए होते हैं। चलें मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू बताता हूं कि अलाइनमेंट बेसिकली क्या चीज़ है। दोस्तों, आप लोगों ने कार पार्किंग लॉट के अंदर लाइंस तो लगी हुई देखी होंगी। ये जो लाइंस हैं ये बेस्ट एग्जांपल हैं अलाइनमेंट की। दोस्तों, आप इस विजुअल में देख सकते हैं कि अगर पार्किंग के लिए लाइंस ना लगी हों तो गाड़ियां किस बेहंगम तरीके से जो है वो प्लेस होती हैं किसी भी जगह पे, चाहे वो कोई चौक हो या कोई पार्किंग लॉट हो। तो दोस्तों, बेसिकली लाइंस की मदद से डिफरेंट जगहों पे हमारी रूटीन लाइफ के अंदर भी और डिज़ाइन के अंदर भी अलाइनमेंट का जो एक प्रिंसिपल है उसको अप्लाई किया जाता है। जब आप किसी कार पार्किंग लॉट में जाके किसी ख़ास दो लाइंस के बीच में अपनी गाड़ी पार्क करते हैं और सभी लोग जब इस अमल को दोहराते हैं तो बेसिकली एक ख़ास ऑर्डर के अंदर तमाम की तमाम गाड़ियां लग जाती हैं और कोई भी बेहंगम सूरत हाल पैदा नहीं होती। तो चलें बात करते हैं अलाइनमेंट की टाइप्स की। दोस्तों, बेसिकली अलाइनमेंट की चार टाइप्स हैं: edge alignment, centre alignment, horizontal alignment and vertical alignment. इस वक्त स्क्रीन पे आप लोगों के सामने एक डायग्राम है।
इस डायग्राम के अंदर अगर आप रो वाइज जायजा लें तो आपको पता चलेगा कि ऊपर वाली रो में और नीचे वाली रो में बेसिकली ये जो बार्स मौजूद हैं इनको एज और सेंटर के साथ अलाइन किया गया है। जो ऊपर वाली रो है उसमें इन बार्स को एजेस के साथ अरेंज किया गया है, जबकि जो नीचे वाली रो है उसके अंदर बार्स को सेंटर्स के साथ अरेंज किया गया है। तो ये है एज अलाइनमेंट और सेंटर अलाइनमेंट। अच्छा, अब इसी डायग्राम का कॉलम वाइज जायजा लेते हैं। जब हम इसी सेम डायग्राम को कॉलम वाइज देखते हैं तो हमें पता चलता है कि जो लेफ्ट वाला कॉलम है इसमें बार्स को हॉरिजॉन्टली अलाइन किया गया है, जबकि जो राइट वाला कॉलम है उसमें बार्स को वर्टिकली अलाइन किया गया है। तो इस डायग्राम की मदद से हम इजीली समझ सकते हैं कि एज अलाइनमेंट में और सेंटर अलाइनमेंट में क्या डिफरेंस है, और इसी तरह से हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट और वर्टिकल अलाइनमेंट में क्या डिफरेंस है। दोस्तों, अलाइनमेंट का graphic design के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है जब हम किसी भी एलिमेंट को टेक्स्ट के साथ जो है वो प्लेस करते हैं, या कोई ऐसी सिचुएशन हो जिसके अंदर हम टेक्स्ट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हों, जैसा कि हम ब्रोशर्स में करते हैं, प्रेस एड में करते हैं या वेबसाइट वगैरह में करते हैं, तो इस सिचुएशन के अंदर टेक्स्ट की अलाइनमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ज़रा इस डायग्राम को देखें, यहाँ पे चार किस्म की अलाइनमेंट्स आपको दिखाई गई हैं टेक्स्ट के हवाले से। पहली है सेंटर अलाइनमेंट, फिर है लेफ्ट अलाइनमेंट, फिर है राइट अलाइनमेंट और फिर है जस्टिफाइड अलाइनमेंट। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि सेंटर अलाइनमेंट के अंदर जो टेक्स्ट है वो तमाम का तमाम सेंट्रल लाइन के साथ प्लेस किया गया है। इसके बरक्स जो लेफ्ट अलाइनमेंट वाला कॉलम आपके सामने है, इस कॉलम के अंदर टेक्स्ट को लेफ्ट लाइन के साथ अलाइन किया गया है, प्लेस किया गया है। इसी तरह से राइट अलाइनमेंट वाले कॉलम में टेक्स्ट को राइट साइड पर जो लाइन है उसके साथ प्लेस किया गया है, और जो जस्टिफाइड अलाइनमेंट है इसके अंदर टेक्स्ट को बाहर की दोनों एजेस वाली लाइंस के साथ प्लेस किया गया है और इस तरह से अरेंज किया गया है कि टेक्स्ट जो है वो एक पूरी कंप्लीट कॉलम की शक्ल हमें जो है वो मुहैया कर रहा है। तो जब आप टेक्स्ट को अलाइन करते हैं तो ये चार बेसिक टेक्स्ट अलाइनमेंट की जो है वो कैटेगरीज होती हैं जिनके अंदर हम आम तौर पर टेक्स्ट को अलाइन कर रहे होते हैं। दोस्तों, इस वक्त स्क्रीन पे आप लोग एक पोस्टर देख सकते हैं। ये एक बहुत ही मशहूर हॉलीवुड की मूवी का पोस्टर है।
इस पोस्टर के अंदर अगर हम गौर करें तो टेक्स्ट और इमेज बिल्कुल एक ख़ास लीनियर लाइन के अंदर, एक कॉलम वाली लाइन के अंदर हमें अलाइन नज़र आता है। हम देख सकते हैं कि जो सबसे ऊपर टाइटल है पोस्टर का वो, उसके बाद सेंटर में एक इमेज है और जो बॉटम वाला एरिया है पोस्टर का उसके अंदर अगेन कुछ टेक्स्ट है, गालिबन टाइटल दिया गया है। तो ये बिल्कुल सारा कुछ एक ख़ास लाइन के अंदर, एक वर्टिकल लाइन के अंदर अरेंज किया गया है और आपके सामने है कि इस अलाइनमेंट की मदद से इस पोस्टर को कितनी खूबसूरत लुक मिल गई है। अच्छा, अब यहाँ पे मैं जिक्र इस बात का भी करना चाहता हूँ कि ये जो अलाइनमेंट हम करते हैं ये हम किस चीज़ के थ्रू करते हैं। दोस्तों, आपके सामने एक ये ग्रिड नज़र आ रही है आप लोगों को। ये जो ग्रिड है ये बेसिकली हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइंस का एक कॉम्बिनेशन हुआ करती है और ये ग्रिड ही वो चीज़ होती है जिसकी मदद से हम graphic design के अंदर टेक्स्ट को या टेक्स्ट के साथ डिफरेंट ग्राफिकल एलिमेंट्स को, जैसे कि पिक्चर्स और वेक्टर्स वगैरह को हम प्लेस करते हैं, अरेंज करते हैं या अलाइन करते हैं। तो दोस्तों, ये जो ग्रिड है इसका अलाइनमेंट के साथ graphic design में बहुत ही ज़्यादा गहरा ताल्लुक है। आप लोगों ने कुछ डिफरेंट एग्जांपल्स की मदद से अलाइनमेंट के बारे में डिफरेंट इंफॉर्मेशन इस लेसन के अंदर जो है वो लर्न की है। अब लास्ट में मैं आपको ये बताता चलूं कि अलाइनमेंट बेसिकली हम graphic design में करते क्यों हैं, यानी कि हमें graphic design में अलाइनमेंट की मदद से क्या चीज़ अचीव होती है। दोस्तों, सबसे पहले तो हमारे डिज़ाइन के अंदर अलाइनमेंट की मदद से ऑर्डर क्रिएट होता है और ऑर्गेनाइजेशन की फील आती है, यानी कि हमारे तमाम एलिमेंट्स ऑफ डिज़ाइन एक ख़ास लाइन के साथ हमें ऑर्गेनाइज मिलते हैं। अच्छा, इसी तरह से एलिमेंट्स आपस में ग्रुप करने में हमें बहुत ज़्यादा आसानी होती है और एक ख़ास किस्म का विजुअल कनेक्शन, एक रब्त जो है वो पैदा होता है हमारे डिफरेंट विजुअल एलिमेंट्स के अंदर। दोस्तों, अलाइनमेंट के बारे में ये जितनी चीज़ें हमने लर्न की हैं इनको आपने गौर से ना सिर्फ ऑब्जर्व करना है। अब आने वाले वक्त में आप जब भी कोई डिज़ाइन देखें, जब भी कोई विजुअल देखें, ख़ास तौर पे कोई graphic design की आ, कोई भी रेलेवेंट चीज़ देखें, तो उसमें आपने नोट करना है कि टेक्स्ट की अलाइनमेंट किस तरह से है, आ, आपके पिक्चर्स की अलाइनमेंट किस तरह से है और कौन से असूल जो हैं अलाइनमेंट के हवाले से उस डिज़ाइन के अंदर अप्लाई हो रहे हैं। इससे होगा क्या कि जब आप अपने डिज़ाइंस बनाने शुरू करेंगे तो आपके डिज़ाइंस के अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ जाएगी और एक ख़ास किस्म की स्ट्रेंथ आप देख सकेंगे अपने डिज़ाइंस में। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अलाइनमेंट के हवाले से समझ आई होगी और अब आप लोगों ने इसके हवाले से बहुत ज़्यादा कीनली ऑब्जर्व करना है। इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट लेसन में आ, किसी मज़ीद प्रिंसिपल ऑफ डिज़ाइन के साथ मुलाकात होगी।